अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक नेक का ब्यूटीफुल डिज़ाइन लेकर आई हूँ। shirt को मैंने कटिंग कर लिया है। सबसे पहले ये मैंने पेपर लिया है। पेपर को हम ऐसे डबल करेंगे। पेपर की विड्थ मैंने डबल करके ली है पाँच इंच और इसकी लेंथ मैंने ऐसे ली है तकरीबन साढ़े पंद्रह इंच। अब हम नेक की विड्थ के लिए मार्क करेंगे थ्री पॉइंट टू इंचज़ पर। मार्क करने के बाद अब हमने नेक की लंबाई के लिए मार्क करना है। ये मार्क हम साढ़े पाँच इंच पर करेंगे, फाइव पॉइंट फाइव इंचज़ पर। इसके नीचे हम वी बनाएंगे ढाई इंच की। ये मैंने ढाई इंच पर मार्क किया है। अब हम गोल गला बना लेंगे। ये देखें, गोल गले के लिए, राउंड नेक के लिए मैंने मार्क कर लिया है। और वी की विड्थ हम रखेंगे तकरीबन हाफ इंच से थोड़ी सी ज़्यादा। यहाँ पर हम वी शेप बना लेंगे ऐसे। अब हमने पूरे नेक पर एक एक इंच के गैप पर ऐसे नीचे तक मार्क करना है। ये मार्क हमने नीचे तक करना है। वी के नीचे हमने कट बनाना है। वी के नीचे हम कट बनाएंगे तकरीबन आठ इंच का। अब इसको डार्क करके हम अपने नेक को कट कर लेंगे। नेक के लिए मैंने मार्क कर लिया है। अब मार्क करने के बाद हमने अपने पेपर पर नेक को कट कर लेना है। अब यहाँ अंदर से कट कर लेंगे। जैसे मैंने पेपर के ऊपर नेक को कट किया है, सेम इसी तरह से हम बुकरम के ऊपर कट करने के बाद फैब्रिक पर पेस्ट कर लेंगे। ये देखें, इस तरह से मैंने फैब्रिक पर पेस्ट कर लिया है। इसको पेस्ट करने के बाद दोनों साइड पर यहाँ पर हम नोचिस लगा देंगे। ये देखें, इस तरह से नोचिस लगाने के बाद गिलू लेंगे। गिलू को हम यहाँ पर लगाकर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है साइड पर, इसको हम ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे इस तरह से। दोनों साइड से फैब्रिक को पेस्ट करने के बाद ये मैंने एक्स्ट्रा पट्टी ली है। इस पट्टी की विड्थ इस तरह से 1.3 इंच है। इसको डबल करके यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे। पट्टी को स्टिच करने के बाद अब इसको हमने बॉल पिन की हेल्प से इस तरह से सीधा कर लेना है। ये देखें, ऐसे आराम आराम से इसको सीधा कर लेंगे। पट्टी को सीधा करने के बाद इसको मैंने प्रेस कर लिया है और अब इस पट्टी में से हम डेढ़ डेढ़ इंच की पट्टियाँ कट कर लेंगे। ऐसे हमने काफ़ी सारी पट्टियाँ कट कर लेनी हैं। पट्टियों को कट करने के बाद नेक को हम ऐसे डबल करेंगे और ये जो वी है यहाँ पर, ये देखें, ये सेंटर है वी का, यहाँ पर मैंने ऐसे मार्क किया है। अब हमने सेंटर में स्केल रखना है। ऐसे सेंटर में स्केल रखने के बाद दोनों साइड पर हम लाइंस ड्रॉ कर लेंगे। ये स्केल मेरा एक इंच चौड़ा है। ऐसे दोनों साइड पर लाइंस ड्रॉ करने के बाद एक पट्टी लेंगे। इस पट्टी को ऐसे डबल करके जो मैंने अभी लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर यहाँ पर ये देखें ऐसे रखेंगे और स्टिच कर लेंगे।
अब ये मैंने दूसरी पट्टी ली है। इस पट्टी को हमने थोड़े से डिस्टेंस पर यहाँ पर स्टिच करना है। ऐसे हमने इन सारी पट्टियों को दोनों साइड पर थोड़े थोड़े गैप के साथ ऐसे स्टिच कर लेना है, बिल्कुल आमने सामने। यहाँ पर देखें दोनों साइड पर मैंने पट्टियों को स्टिच कर लिया है। इसके बाद ये मैंने उरेप फैब्रिक लिया है, एक इंच चौड़ा, जैसे हम पाइपिंग के लिए फैब्रिक लेते हैं वैसे। इसको ऐसे डबल करके यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे। इसकी भी हमने पट्टी बनानी है। ये सिलाई हम थोड़े बड़े टांके से लगाएंगे, बाद में ये वाली सिलाई हमने खोल देनी है। यहाँ पर देखिए मैंने अपनी पट्टी को रेडी कर लिया है। इस सिलाई को हम बाद में खोल देंगे। अब इस पट्टी को हमने अपने यहाँ नेक के ऊपर स्टिच करना है। यहाँ पर हम थोड़े थोड़े गैप के साथ मार्क कर लेंगे पूरे नेक पर। हाफ इंच का डिस्टेंस भी नहीं है मैंने छोड़ा, बिल्कुल थोड़ा सा छोड़ा है। ये देखें, ऐसे हमने दोनों साइड पर मार्क करना है। दोनों साइड पर मार्क करने के बाद अब इस पट्टी को इस मार्क के ऊपर ये देखिए इस तरह से रखेंगे। ऐसे रख कर, ऐसे रखने के बाद इसको स्टिच करना स्टार्ट करेंगे ऐसे। अब नीचे से ये जो मैंने पट्टियाँ स्टिच की हैं, इन पट्टियों को ये देखें साइड से ऐसे हमने कट कर देना है। इस तरह से कट करने के बाद फिर पट्टी को हमने यहाँ पर ऐसे रखकर स्टिच करना है। ये देखें ऐसे, जैसे मैंने इस साइड पर पट्टी को स्टिच किया है, सेम इसी तरह से हमने पट्टी को इस दूसरी साइड पर भी स्टिच करना है। पहले हम इन पट्टियों को कट कर देंगे, एक्स्ट्रा पट्टियों को। दोनों पट्टियों को मैंने स्टिच कर लिया है दोनों साइड पर। अब एक एक सिलाई हम यहाँ साइड पर लगा देंगे। इस तरह से पट्टियों को स्टिच करने के बाद अब इस सिलाई को हम खोल देंगे। जो मैंने आपको कहा था बाद में हम खोल देंगे, वो सिलाई हम ऐसे खोल देंगे। यहाँ तक देखें मेरा डिज़ाइन रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हमने ग्लू लगानी है और जो नीचे एक्स्ट्रा पट्टी है इसको ऐसे फोल्ड करके पेस्ट कर देंगे यहाँ पर। इसके बाद ये मैंने अपनी shirt ली है। पहले हम इसको डबल करके इसके सेंटर में यहाँ पर कट लगा देंगे। अब इसके बाद ये मैंने अपनी shirt ली है। shirt का भी मैंने सेंटर बना लिया है। दोनों का सेंटर हम ऐसे बराबर रखेंगे। इसको मैंने उल्टी साइड पर रखा है, सीधी साइड पर हम बाद में इसको पलट देंगे। ऐसे उल्टी साइड पर रखने के बाद सेंटर से स्टिच करेंगे और फिर बुकरम के साथ साथ यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। नेक को shirt के साथ स्टिच करने के बाद सेंटर से इस फैब्रिक को हमने कट कर देना है और अब हम यहाँ पर नोचिस लगाएंगे। नोचिस लगाने के बाद हम अपने नेक को ऐसे सीधी साइड पर पलट देंगे और इसको प्रेस कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने अपने नेक को प्रेस कर लिया है। अब ये मैंने लेस ली है। लेस को हम इस पट्टी के नीचे ये देखें इस तरह से रख कर स्टिच करेंगे। यहाँ से ऐसे हमने इस लेस को पट्टी के नीचे रख कर स्टिच करना है।
यहाँ नीचे से भी हमारी लेस बिल्कुल आसानी से ऐसे स्टिच हो जाएगी, ये देखें। ऐसे। लेस को इस तरह से मैंने स्टिच कर लिया है। अब इसको रेडी करने के बाद हम टसल रेडी करेंगे। उसके लिए ये मैंने चौकोर फैब्रिक लिया है। इसकी लेंथ और विड्थ मैंने सेम ही रखी है, तीन इंच से थोड़ी सी कम है। और सेम साइज़ का मैंने ये दूसरा फैब्रिक लिया है। दोनों को ऐसे रखकर हम चारों साइड से स्टिच करेंगे। चारों साइड से स्टिच करने के बाद यहाँ से ये देखें, जो इसके कॉर्नर्स होंगे वहाँ से हमने फैब्रिक को ऐसे कट करना है। फैब्रिक को कट करने के बाद अब जो प्रिंटेड फैब्रिक है वहाँ पर ये मैंने कट लगा लिया है ऐसे। कट लगाने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। ये देखें, इस तरह से हमने इस फैब्रिक को सीधा करना है। फैब्रिक को सीधा करने के बाद जो इसके कॉर्नर्स होंगे उनको हम ऐसे बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से इसको मैंने सेट कर लिया है। अब सेट करने के बाद चारों साइड से इसको दोबारा से हम बिल्कुल किनारे किनारे से ऐसे स्टिच कर लेंगे। अब इसको चारों साइड से स्टिच करने के बाद साइड पर रख देंगे और अपनी shirt लेंगे। कपड़े की डोरी को मैंने इस तरह से रेडी कर लिया है। ये देखें, इस डोरी को हम बॉल पिन की हेल्प से इन पट्टियों में से ऐसे गुजारेंगे। पहले हम उस पट्टी में से गुजारेंगे, फिर इस तरफ वाली पट्टी से ऐसे गुजारेंगे। सारी पट्टियों में से हमने ऐसे ही डोरी को गुजार लेना है। सेम इसी तरह से हम दूसरी साइड से भी गुजारेंगे, जैसे मैं इस साइड से गुजार रही हूँ सेम वैसे ही। डोरी को दोनों साइड से गुजारने के बाद अब यही वाला चौकोर फैब्रिक लेंगे। इसको हमने ऐसे डबल करना है। अब दोबारा से इसको डबल करके यहाँ सेंटर से कट करेंगे। थोड़ा सा बिल्कुल कट करना है ताकि यहाँ से इस डोरी को हम इतना ही कट करेंगे कि डोरी यहाँ से गुजर जाए ऐसे। डोरी को इस तरह से गुजारने के बाद इसको ऐसे डबल करके यहाँ से हमने ऐसे स्टिच करना है। देखें, इस तरह से स्टिच करने के बाद अब इस सिलाई को हम इस साइड पर ऐसे लेकर आएंगे। जैसे मैंने ऐसे इसको स्टिच किया है सेम इसी तरह से अब हम इसको खोलकर दूसरी साइड पर ऐसे डबल करेंगे और इस साइड से भी हमने ऐसे ही स्टिच कर लेना है इसी शेप में।
ऐसे ऐसे मैंने दोनों साइड से स्टिच कर लिया है। अब इसको सीधा करके, सीधा करने के बाद इसको हम, ये जो सेंटर होगा, इन दोनों का सेंटर होगा, सेंटर से हमने टसल को इस तरह से स्टिच करना है। ये देखें, एक साइड से स्टिच करने के बाद सेम इसी तरह से इस दूसरी साइड से भी हम सेंटर से स्टिच कर लेंगे। यहाँ से ऐसे ये देखें मैंने टसल को रेडी कर लिया है। यहाँ तक रेडी करने के बाद इसके नीचे हम पर्स को हैंड स्टिच कर लेंगे। ये देखें चार पर्स लेंगे, पर्स को इसके नीचे हम स्टिच करके लटकन बना देंगे यहाँ पर ऐसे। यहाँ से इसको हम पक्का कर लेंगे। सेम ऐसे ही हम दूसरी साइड वाले टसल को भी रेडी कर लेंगे। ये देखिए मेरा कितना ब्यूटीफुल स्टाइलिश टसल रेडी हुआ है। और यहाँ पर देखिए मैंने दोनों साइड पर टसल को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर डोरी को हम गिठान दे देंगे। और ये लास्ट में देखिए मैंने अपने नेक डिज़ाइन को रेडी कर लिया है, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो कैसा लगा आपको ये मेरा नेक डिज़ाइन? अगर अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.